नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि pulmark plus tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, pulmark plus tablet को कैसे लेना चाहिए और pulmark plus tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि pulmark plus tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। पुलमार्क प्लस एक ब्रांड नेम है। pulmark plus tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। pulmark plus tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन एसिब्रोफाइलिन 100 एमजी और एन एसिटाइलसिस्टिन 600 एमजी होता है। एसिब्रोफाइलिन अस्थमा और ब्रोंकाइटिस के वजह से होने वाले लक्षणों को ठीक करती है और एन एसिटाइलसिस्टिन फेफड़ों में जमा बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद करती है। pulmark plus tablet का उपयोग अस्थमा होने पर, ब्रोंकाइटिस होने पर, फेफड़ों में जमा बलगम को बाहर निकालने के लिए और क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर होने पर किया जाता है। क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर को सीओपीडी भी कहते हैं। अस्थमा और सीओपीडी होने पर व्यक्ति को सांस लेने में परेशानी होना, सांस फूलना, सांस लेते समय सीटी जैसी आवाज आना, छाती में जकड़न और खांसी होना आदि लक्षण अस्थमा और सीओपीडी होने पर हो सकते हैं। pulmark plus tablet वायुमार्ग की मांसपेशियों को रिलैक्स करके और फेफड़ों के सांस लेने के रास्ते को चौड़ा करती है। pulmark plus tablet को लेने के बाद फेफड़ों के वायुमार्ग चौड़े हो जाते हैं, जिसकी वजह से अस्थमा और सीओपीडी से पीड़ित व्यक्तियों को सांस लेने में आसानी हो जाती है। pulmark plus tablet अस्थमा और सीओपीडी होने पर सांस फूलना और सांस लेने में परेशानी होना आदि लक्षणों को ठीक करती है और इन लक्षणों को रोकने में भी मदद करती है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में pulmark plus tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में pulmark plus tablet की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे पेट में दर्द, पेट में बेचैनी, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिर चकराना, घबराहट होना, सीने में जलन होना, भूख कम लगना, त्वचा पर खुजली होना, त्वचा पर रैशेस होना, शरीर में थकान होना, सिरदर्द होना और दस्त होना आदि side effects pulmark plus tablet की वजह से हो सकते हैं। कुछ व्यक्तियों में pulmark plus tablet की वजह से कब्ज की समस्या भी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि pulmark plus tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। pulmark plus tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 14 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर pulmark प्लस टैबलेट को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। pulmark plus tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको पुलमार्क प्लस टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि पुलमार्क प्लस टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। चौदह साल से कम उम्र के बच्चों को पुलमार्क प्लस टैबलेट को देना रिकमेंडेड नहीं है। अस्थमा और सीओपीडी को अच्छी तरह से नियंत्रण में रखने के लिए आपको धूम्रपान नहीं करना चाहिए और धूल, पोल्यूशन, खराब मौसम और फैक्ट्री से निकलने वाले धुएं व वाहनों से निकलने वाले धुएं के संपर्क में आने से बचना चाहिए। इसके अलावा ज़्यादा ठंडे पानी का सेवन करने से बचना चाहिए। ब्लड प्रेशर कम होने पर, दिल का दौरा पड़ने पर, दिल की धड़कन अनियमित होने पर, लिवर और किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर पुलमार्क प्लस टैबलेट को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना पुलमार्क प्लस टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को ambroxol, theophylline, pulmark plus tablet या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को पुलमार्क प्लस टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए पुलमार्क प्लस टैबलेट का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को पुलमार्क प्लस टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका पुलमार्क प्लस टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।